Good morning everyone, welcome to Civil Services Study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 165 है UPPSC के लिए, और इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 165 तक पहुँच सकते हैं। सबकी प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सीरीज़ की। आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो जिसमें मिलेगा आपको पीडीएफ विद एक्सप्लेनेशन के साथ फुल टेस्ट। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp कर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। गोंडवाना शैल समूह भारत का लगभग 95% कोयला प्रदान करता है और अधिकांश लोह धात्विक और अलोह धात्विक खनिज धारवाड़ शैल समूह से संबंधित हैं। बताइए कौन सा करेक्ट है। 95% कोयला गोंडवाना शैल समूह भारत में करेक्ट है। सबसे ज़्यादा कोल प्रोडक्शन इंडिया में छत्तीसगढ़, ठीक है। और अधि-, अधिकांश जो है लोह धात्विक और अलोह धात्विक खनिज धारवाड़ शैल समूह में, तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। सी है इसका आंसर। तो देखिए भारत में लगभग 90% से अधिक कोयला जो है कोल गोंडवाना शैल समूह से प्राप्त होता है। अधिकांश धात्विक और अधात्विक खनिज धारवाड़ शैल तंत्र में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? भारत में श्वेत क्रांति के जनक हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन। तो भारत में श्वेत क्रांति का जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन को माना जाता है। श्वेत क्रांति का संबंध है मिल्क प्रोडक्शन से। नंबर 3 पर आ जाइए। ये स्टेटमेंट वाला प्रश्न है, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। फ्लेरिस माइनर गेहूँ की फसल में वेड है, मतलब खरपतवार है, और बथुआ जो है धान की फसल में एक खरपतवार है। खरपतवार आपको पता ही होगा, खरपतवार नाश करने के लिए क्या आता है, खरपतवार नाशी। तो फ्लेरिस माइनर तो गेहूँ की फसल में एक खरपतवार है, ठीक है। 4 से 5 प्रश्न एग्रीकल्चर वाले भी पूछ लेते हैं UPPSC में हर साल, ठीक है। 8-8 पूछे जाते हैं कभी-कभी। बथुआ धान की फसल में एक खरपतवार है, धान की नहीं बथुआ मटर की फसल में खरपतवार है एक, तो गलत हो गया दूसरा वाला स्टेटमेंट, केवल पहला वाला सही है। तो बथुए की बात करें तो बथुए का वास्तविक नाम है चिनोपोडियम एल्बम, ठीक है। और यह प्रायः गेहूँ, मटर और सरसों आदि की फसल में खत-, खरपतवार के रूप में उगता है और इसके हरे पत्तों का उपयोग सब्जियों के रूप में किया जाता है और यह धान की फसल में नहीं उगता, ठीक है। गेहूँ की फसल में खरपतवार है बथुआ, गेहूँ, धान, गेहूँ, मटर और सरसों, ठीक है। फ्लेरिस माइनर गेहूँ की फसल में खरपतवार है। एक तरह से देखा जाए दोनों के दोनों गेहूँ की फसल के ही खरपतवार हैं, तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, धान में नहीं उगता है।
नंबर फोर पर आ जाइए। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना गुलाबी और काली चंपा निम्नलिखित में से किसकी किस्में हैं? ये कौन सी फसल की किस्में हैं या कौन से फलों, ठीक है, फलों की फसल की किस्में हैं ये? चंपा गुलाबी सुल्ताना, काली चंपा गुलाबी सुल्ताना, यह है अंगूर। तो गुलाबी हो गई, काली चंपा सुल्ताना, ये सब जो है ग्रेप्स यानी अंगूर की प्रजातियां हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्न पद्धतियों में से कौन सी कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती है? कौन सी है वो? भूमि की कम या शून्य जुताई, खेत में सिंचाई के पूर्व जिप्सम का प्रयोग और फसल अवशेष को खेतों में ही छोड़ देना। इनमें से कौन कौन सी पद्धतियां हैं जो कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती हैं? ये तीनों पद्धतियां, ठीक है, कृषि में जल संरक्षण में सहायक होती हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो देखिए, शून्य जुताई खेती, शून्य जुताई खेती, शून्य जुताई खेती करने का वह तरीका है जिसमें भूमि को बिना जोते ही बार-बार कई वर्षों तक जो है उसमें फसलें उगाई जाती हैं। इसके कारण जो है भूमि में नमी बनी रहती है और खेत में सिंचाई के पहले जिप्सम का प्रयोग एवं फसल अवशेष को खेत में ही रहने देने के कारण भी भूमि की नमी में वृद्धि होती है और इस प्रकार यह तीनों ही पद्धतियां कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती हैं। तो डी सही है इसका। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। यह पूर्वी यूरोप में एक महत्वपूर्ण आधारित आंतरिक जलमार्ग है। इनमें से किसी एक की बात हो रही है। इस नदी का उद्गम ब्लैक फॉरेस्ट से होता है और यह अनेक देशों से होती हुई पूर्व की ओर प्रवाहित होती है। ठीक है, ब्लैक फॉरेस्ट से निकलती है, कुछ क्लू मिला। यह यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है। बोल्गा को एलिमिनेट कर दीजिए फिर तो, क्योंकि बोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी है। अब उत्तर राइन, डेन्यूब या टेम्स में से एक होगा, टेम्स या थेम्स। यह नदी डेन्यूब डेल्टा से होती हुई काला सागर यानी ब्लैक सी में गिरती है। आपको बताना है कि उपरोक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस नदी जलमार्ग का वर्णन किया जा रहा है। डेन्यूब डेल्टा से होती हुई काला सागर में गिरती है डेन्यूब, ठीक है, डेन्यूब नदी जलमार्ग का ही वर्णन हो रहा है इसमें। तो उपर्युक्त परिच्छेद जो है डेन्यूब नदी जलमार्ग का वर्णन कर रहा है, तो डेन्यूब करेक्ट हो गया इसका मतलब बी करेक्ट हो गया। इसके विपरीत यदि वोल्गा की बात करेंगे हम, इंपॉर्टेंट है वोल्गा यूरोप के लिए। वोल्गा नदी यूरोप की एक नदी है और ये कैस्पियन सागर में गिरती है। वोल्गा नदी यूरोप तथा यूरोपीय रूस की सबसे लंबी तथा रूस का सबसे महत्वपूर्ण जलमार्ग है। ये मैच वैच करने के लिए पूछ लिया था कि वोल्गा के सामने लिखा है कैस्पियन सागर, तो करेक्ट हो गया, ठीक है। और डेन्यूब के सामने लिखा है काला सागर।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति ऋतु प्रवास करती है? बकरवाल, गद्दी, भूटिया, ये तीनों ही तीनों जनजातियाँ ऋतु प्रवास करती हैं, तो डी है इसका आंसर। ठीक है, तीनों जनजातियाँ बकरवाल, गद्दी, भूटिया ऋतु प्रवास करती हैं। कपिली निम्नलिखित में से किसकी ट्रिब्यूटरी है? किसकी सहायक नदी है कपिली? गंडक की नहीं है, ये उसी की सहायक नदी है जिसकी सहायक अन्य नदियाँ हैं। धनश्री, सुबनश्री, कामेंग, मानस, लोहित, तीस्ता, यानी ब्रह्मपुत्र की बात हो रही है। तो देखिए कपिली नदी जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। कामरूप नगर जो है इसी नदी पर अवस्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी की बात करें तो ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश की सीमा में जमुना के नाम से दक्षिण में बहती हुई गंगा की मूलधारा पद्मा के साथ मिलकर बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलती है। सुबनश्री हो गई, धनश्री हो गई, मानस, कामेंग, तीस्ता, तोरसा, लोहित, बराक इसकी सभी ट्रिब्यूटरी हैं। थोड़ा ज़्यादा टफ करेगा तो बाएं हाथ से बहने वाली, दाएं हाथ से बहने वाली या मिलने वाली नदी कर लेगा, अलग अलग कर लेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से उस नदी का नाम बता दीजिए जो मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है। मध्य प्रदेश से निकलती है, खंबात की खाड़ी में गिरती है, कौन सी है? माही। तो माही नदी दक्षिण पश्चिम दिशा में, दिशा की ओर जो है गुजरात से प्रवाहित होती हुई खंबात की खाड़ी में गिरती है और मध्य प्रदेश से निकलती है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट वाला प्रश्न बताने के में से कौन सा करेक्ट है। अध्यारोपित नदियां अपने प्रवाह स्थल की संरचना के साथ समायोजित नहीं होती, अर्थात यह स्थल खंड के ढाल का अनुसरण नहीं करती हैं। चंबल नदी और सोन नदी अध्यारोपित नदी के उदाहरण हैं। बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, तो सी है इसका आंसर। तो देखिए पूर्वारोपित या अध्यारोपित एक ही बात है। पूर्वारोपित या अध्यारोपित नदियां अपने प्रवाह स्थल की संरचना के साथ जो है समायोजित नहीं होती हैं, अर्थात यह स्थल खंड के ढाल का अनुसरण नहीं करती। चंबल नदी हो गई, सोन नदी हो गई, ये अध्यारोपित नदी के उदाहरण हैं। निम्नलिखित में से कौन एक जो है मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? मंदाकिनी रिवर के किनारे अवस्थित है गौरीकुंड, रामबाड़ा, गुप्तकाशी, ठीक है, गोविंद घाट नहीं है। तो गौरीकुंड हो गया, रामबाड़ा हो गया, गुप्तकाशी, ये मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित है। जबकि गोविंद घाट की बात करें तो अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा नदी के किनारे अवस्थित है वो। पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में आप निम्नलिखित में से किसकी मात्रा को अधिक देखोगे? किसकी मात्रा अधिक पाई जाती है पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में? एल्युमिनियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस या कैल्शियम? कैल्शियम की।
तो पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं उसके कौन-कौन से आते हैं? जैसलमेर हो गया, बीकानेर हो गया, बाड़मेर हो गया, जालौर जोधपुर हो गया, गंगा सिरोही हो गया, गंगानगर हो गया, झुंझुनू हो गया, पाली हो गया, सीकर, ये सब जो है पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत आते हैं। और इन जिलों की मिट्टी कैल्शियम यानी चूना आधारित क्षारीय एवं लवणीय प्रकार की होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी को बांगर कहा जाता है और इन मिट्टियों का रंग पीला रखता भूरा यानी pale reddish yellow, pale reddish brown होता है। ये पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि कौन सी पुरानी को खादर, पुरानी को बांगर कहेंगे, नई को खादर, ये उल्टा फुल्टा कर देते हैं। ठीक है, बांगर जो है वो पुरानी है, पुरानी कछारी, और जो खादर है वो नई है। करेक्ट है पहला, और दूसरा भी सही है। यहीं खादर लिख देता तो गलत हो जाता पहला स्टेटमेंट। चलिए बताइए, रबी की फसल की बुआई करनी है निम्नलिखित में से किस महीने में होती है? अक्टूबर, नवंबर, ऑप्शन नंबर सी। तो रबी की फसल की जो बुआई होती है वो अक्टूबर नवंबर महीने में प्रारंभ होती है और इसकी कटाई होती है मार्च अप्रैल में। गेहूँ हो गया, जौ हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, सरसों हो गया, मसूर हो गया, आलू हो गया, ये सब रबी की प्रमुख फसलें हैं। ये याद रखिएगा, ये पूछ लेता। इनमें अभी कपास रख देता तो एलिमिनेट करवा लेता, क्योंकि कपास तो खरीफ है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट एक बार फिर से बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। भारत कपास के पौधे का आदि निवास है, भारत है या चीन है? और विश्व में भारत वो पहला देश है जहां कपास की संकर किस्म विकसित हुई। क्या ये दोनों बातें सत्य हैं? बिल्कुल भारत ही है। तो भारत वो पहला देश है जहां कपास की संकर किस्म विकसित हुई है। तो कपास जो है भारत का देशज पौधा है। ऋग्वेद जैसे प्राचीन ग्रंथ में भी इसका उल्लेख मिलता है। भारत विश्व का वो पहला देश है जहां कपास की संकर किस्म विकसित हुई। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, आसान सा प्रश्न है ये। भारत में सोयाबीन उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है? अभी तक मध्य प्रदेश ही इसका उत्तर है। तो भारत में सोयाबीन उत्पादन में अग्रणी राज्य है मध्य प्रदेश। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, दलहनी फसलों के उत्पादन में कौन सा तत्व निम्नलिखित में से आवश्यक है? कोबाल्ट है। तो कोबाल्ट जो है राइजोबियम द्वारा तात्विक नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक तत्व है तथा विटामिन बी बारह के संश्लेषण में सहायक होता है। यह प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन एवं वृद्धि के लिए आवश्यक है। राष्ट्रीय बागवानी परिषद की स्थापना हुई थी कब? 1976, 87, उन्नीस सौ चौरासी, दो हज़ार दो। राष्ट्रीय बागवानी परिषद की स्थापना हुई थी 1984 में, उन्नीस सौ चौरासी में। तो राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड या परिषद की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के अंतर्गत एक स्वायत्त सोसाइटी के रूप में की गई थी और इसका मुख्यालय है भारत के हरि हरियाणा के गुरुग्राम में।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है केरला। तो भारत का सबसे बड़ा रबर उत्पादक राज्य है केरल। नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस राज्य का क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है? क्रोमाइट के प्रोडक्शन में लगभग एकाधिकार है किसका? उड़ीसा का। तो उड़ीसा का क्रोमाइट उत्पादन में लगभग एकाधिकार है। तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा और Telegram चैनल से जुड़ जाएगा Civil Services Study के। और आपको इसकी पेड सीरीज चाहिए तो ये नंबर इस पर कॉल या WhatsApp कर दीजिए। धन्यवाद, हर दिन प्रैक्टिस करते रहें।